हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल लॉजिक पाठशाला में। My name is Himani Chauhan और आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे करंट अफेयर्स 2022। इट मीन्स ये आपकी एक Revision क्लास है। तो फ्रेंड्स 2022 के जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स रही हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि करंट अफेयर्स के लिए Revision बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप ये Revision वाली क्लास भी अटेंड करेंगे तो इससे आपका जो करंट अफेयर्स है वो स्ट्रॉन्ग होता चला जाएगा और आपको जो आप करंट अफेयर्स भूल जाते हैं ऐसा एग्जाम में बिल्कुल भी नहीं होगा। और फ्रेंड्स ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा, काफ़ी लंबी वीडियो तो रहेगी लेकिन बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो ज़रूर रहेगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, लगे कि आपको हेल्पफुल है आपके एग्जाम के लिए, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
तो चलिए अब शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। Which country has denied permission to an Indian wheat consignment over phytosanitary concerns? देखिए कौन से देश ने पादप स्वच्छता संबंधी चिंताओं पर एक भारतीय गेहूं की कंसाइनमेंट थी, उस कंसाइनमेंट की जो परमिशन है उसको देने से इनकार कर दिया है। तो ये ऐसा कौन सी कंट्री ने किया है? तो सही आंसर है यहाँ पे टर्की के द्वारा जो है वो ऐसा किया गया है। तो टर्की की जो अथॉरिटीज़ है ना, उन्होंने यहाँ पर क्या किया है, जो इंडियन व्हीट कंसाइनमेंट है उसकी परमिशन देने से उनको डिनाई यानी मना कर दिया है। काफ़ी इन्होंने कंसर्न्स बताए हैं कि भाई हमें फाइटोसैनिटरी यानी जो पादप स्वच्छता संबंधी कंसर्न है हमें काफ़ी ज़्यादा, तो ये जो जहाज़ है ना वो अब क्या होगा, वापस अपनी रिटर्न जर्नी पर चलेगा, क्योंकि वहाँ उन्होंने परमिशन नहीं दी है, तो अब क्या होगा, ये रिटर्न होगा। The global supply of wheat has been severely affected by Russia's invasion of Ukraine since the two countries account for one fourth of the global wheat trade. तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ा है क्योंकि रशिया का जो यूक्रेन पे इन्वेजन हुआ था ना, उसकी वजह से जो वीट की यानी गेहूं की जो ग्लोबल सप्लाई होती है उसको काफ़ी ज़्यादा इससे फ़र्क पड़ा है। बात करते हैं फ्रेंड्स टर्की की। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैप में इस तरीके से ये टर्की फैला हुआ है। टर्की के इधर आप देख सकते हैं ब्लैक सी है और यहाँ पे कौन सा है, मेडिटेरेनियन सी है। टर्की की कैपिटल है अंकारा, करेंसी है टर्किश लीरा। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं Recep Tayyip Erdogan. Next question की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा है हम हमसे, which country has sign an MOU to enhance bilateral cooperation in youth matters with India on first June 2022। तो अभी रिसेंटली भारत और ने किस देश के साथ मिलके युवा मामलों की, मतलब यूथ जो मैटर्स है ना, उनमें सहयोग बढ़ाने के लिए एक एमओयू साइन किया। तो ये एमओयू साइन हुआ है इंडिया और कौन सी कंट्री है दूसरी, सेनेगल के बीच में। तो यहाँ पे देखिए टोटल तीन एमओयू साइन किए गए हैं। जो पहला एमओयू है ना, ये क्या करेगा, ये जितने भी पासपोर्ट होल्डर्स हैं ना, उनके लिए वीज़ा फ्री जो व्यवस्था है उससे संबंधित है पहला एमओयू।
सेकेंड एमओयू जो है वो रिलेट करता है 2022 से लेकर 26 का जो पीरियड है उसके लिए यहाँ पे कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम के रिन्यूअल से रिलेटेड है दूसरा एग्रीमेंट। वहीं जो तीसरा एग्रीमेंट हुआ है यानी तीसरा एमओयू हुआ है वो एनहेंस करेगा बायलेटरल कॉपरेशन यानी द्विपक्षीय सहयोग को किस चीज़ में, यूथ मैटर्स में। तो ये तीनों जो एमओयू हुए हैं वो सेनेगल के साथ में हुए हैं। ये एमओयू साइन हुए हैं during vice president M Venkaiah Naidu's visit to Senegal. तो भाई अभी वाइस प्रेसिडेंट जो है वो सेनेगल की विजिट पे गए, तो उसी दौरान जो है वो ये एमओयू साइन किए गए हैं। सेनेगल की कैपिटल है डकार, करेंसी है West African CFA franc और प्रेसिडेंट है मैकी सेल। कुछ और एमओयू हम लोग रिवाइज करते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए इंडिया और यूएसए ने अभी एक इन्वेस्टमेंट इंसेंटिव एग्रीमेंट साइन किया था टोक्यो जापान में। तो ये इंडिया और यूएसए के बीच में हुआ था। इंडिया और जॉर्डन के बीच में भी एक, एक एग्रीमेंट साइन हुआ to cooperate in fertiliser sectors. इसके अलावा देखिए मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट ने एमओयू साइन किया है किसके साथ, इसरो के साथ, ताकि ट्रेनिंग प्रोग्राम को शुरू किया जा सके। तेलंगाना ने गूगल के साथ मिलकर एक एमओयू साइन किया है यंग और वुमेन एंटरप्रेन्योर्स की डिजिटल इकोनॉमी के लिए। तो ये एमओयू भी हमें ध्यान रखनी है और फ्रेंड्स एग्रीमेंट और एमओयू से आपका डेफिनेटली क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो इसलिए इसको ध्यान ज़रूर करें। अगला क्वेश्चन है India eleventh India and dash military cooperation group meeting was held. तो इलेवेंथ नंबर की देखिए ये मिलिट्री कोऑपरेशन ग्रुप मीटिंग हुई है। अब यहाँ हमें बताना है वो दूसरी कंट्री कौन सी है जिसके साथ ये बैठक आयोजित की गई। तो राइट आंसर is Italy के साथ जो है वो ये मीटिंग हुई है। तो India Italy military cooperation group की ग्रुप है, ये एस्टेब्लिश किया गया था to boost defence cooperation between the both countries. तो दोनों देशों के बीच में रक्षा सहयोग को बढ़ाने के लिए ही इसको एस्टेब्लिश किया गया था। और इस मीटिंग में अगर हम इंडिया की तरफ से बात करें अध्यक्षता किसने करी है, तो जो deputy assistant chief of integrated staff हैं जिनका नेम है आईडीएस ब्रिगेडियर विवेक नारंग, तो इन्होंने इंडिया की तरफ से इसकी अध्यक्षता करी है मीटिंग की। तो आपको ज़रूर ध्यान रखना है फ्रेंड्स, कोई भी मीटिंग होती है तो इंडिया की तरफ से उसमें पार्टिसिपेट कौन कर रहे हैं इसके बारे में हमें डेफिनेटली पता होना चाहिए। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है देखिए, who among the following union ministers has released a book and its e version on eighth year of administrative and pension reforms 2014 to 2022। तो कौन से केंद्रीय मंत्री हैं जिन्होंने आठ साल के प्रशासनिक और पेंशन सुधार पर एक बुक और उसी का ई वर्जन जो है इसको जारी किया है?
राइट आंसर देखिए यहाँ पे हो जाएगा डॉक्टर जितेंद्र सिंह। तो इनके पास में जो पब्लिक ग्रीवेंस और पेंशन मिनिस्टर हैं ये स्टेट के, तो इन्होंने जो है वो इस बुक को रिलीज़ किया है। ऑल्सो उन्होंने देखिए एड्रेस भी किया, उन्होंने नई दिल्ली में जो है प्रशासनिक सुधार और पेंशन से रिलेटेड जो भी रिफॉर्म्स या सुधार हैं उस पर एक वेबिनार में इन्होंने इनॉग्रल उसको एड्रेस भी किया है, यानी यहाँ पे उन्होंने उसमें भाषण भी दिया है। तो आपको ध्यान रखना है सिंपली कौन से मिनिस्टर हैं, बस इतना ध्यान रखेंगे, डॉक्टर जितेंद्र सिंह। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, देखिए, who among the following has inaugurated the North India's first industrial biotech park in Jammu and Kashmir. तो फ्रेंड्स ये जो नॉर्थ इंडिया है ना उसका पहला इंडस्ट्रियल बायोटेक पार्क है और ये कहाँ बन रहा है? जम्मू कश्मीर में। इसे इनॉग्रेट किसने किया है? तो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने इस पार्क का उद्घाटन किया है। तो मनोज सिन्हा और यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह इन्होंने मिलके इसे इनॉग्रेट किया है। तो जम्मू कश्मीर में घाटी जगह है कठुआ के पास में, वहाँ ये पार्क जो है वो कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। ये जो बायोटेक पार्क है ना, ये एक हब की तरह काम करेगा, क्योंकि इसमें क्या होगा देखिए, जितने भी एंटरप्रेन्योर्स हो गए, कोई स्टार्टअप्स है देखिए, प्रोग्रेसिव फार्मर्स हैं, तो उनको सपोर्ट करने के लिए जो है एक प्लेटफॉर्म यहाँ पे प्रोवाइड किया गया और उसी को ही एक तरीके से बोला गया है इंडस्ट्रियल बायोटेक पार्क। कुछ और न्यूज़ की बात करते हैं तो फ्रेंड अभी रिसेंटली देखिए यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने इंडिया का पहला लेवेंडर फेस्टिवल को इनॉग्रेट किया कहाँ पे? भद्रवाह जम्मू कश्मीर में। यूनियन मिनिस्टर एमएसएमई नारायण राणे जो है इन्होंने इनॉग्रेट किया month long mega event enterprise India. इसके अलावा मीनाक्षी लेखी ने इनॉग्रेट किया इंडिया एलुमनी पोर्टल को to facilitate foreign scholars who have studied in country to remain connected. तो ये जो पोर्टल है ये मीनाक्षी लेखी ने इनॉग्रेट किया है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा है फ्रेंड्स देखिए, which Indian chef has been ranked among the top ten global chefs in the world by Gadget Review. तो गैजेट रिव्यू जो है ना उसके द्वारा कौन से इंडिया के शेफ़ है जिनको टॉप ट्वेंटी ग्लोबल शेफ्स में स्थान मिला है या स्थान दिया गया है? तो आप इनको सभी जानते होंगे, इनका नाम है विकास खन्ना। तो फ्रेंड्स विकास खन्ना को जो रैंक मिली है ना वो भी ध्यान रखिएगा, इनको मिली है सिक्स्थ रैंक, ठीक है। वही इस लिस्ट में जो टॉप पे है कौन से शेफ़ हैं, तो ये ब्रिटिश शेफ़ हैं गॉर्डन रामसे। तो ये रही हैं इसमें फर्स्ट प्लेस पे, और इंडिया के जो है विकास खन्ना ये इसमें सिक्स प्लेस पे हैं। विक, मिस्टर विकास खन्ना जो है is also known for creating the most expensive cook book in the world. तो दुनिया की सबसे महंगी कुक बुक बनाने के लिए भी जो है ये जाने जाती हैं।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which Indian Navy ship will be decommissioned at the naval dockyard in Mumbai after 32 years of being at the forefront? तो कौन सा इंडिया का नेवी शिप है जो 32 साल की सबसे आगे रहने के बाद अब मुंबई के नेवल डॉकयार्ड से इसको सेवा मुक्त किया जाएगा या फिर इसको डीकमीशन किया जाएगा? तो राइट आंसर है I N S Nishank. तो इसका नाम ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे दो शिप्स को फेयरवेल मिलेगी, एक तो है I N S Nishank और एक है I N S Akshay. तो आज के दिन ही मुंबई के नेवल डॉकयार्ड से इनको विदाई दे दी जाएगी, इनको फेयरवेल मिल जाएगी, इनको अब रेस्ट मिलेगा, है ना। निशांक जो है ये fourth of the Veer class missile corvette है और has been an integrate integral part of the killer squadron. तो किलर स्क्वाड्रन जो है इसका भी इंटीग्रेट पार्ट था। 1971 की वॉर में भी uh, इसने क्या किया था, एक तरीके से हीरो की तरह पार्टिसिपेट किया। अभी रिसेंटली अगर हम डीकमीशन की बात ही कर रहे हैं तो देखिए 28 मई को आईएनएस गोमती को भी डीकमीशन किया गया नेवल डॉकयार्ड मुंबई से। जो आईएनएस गोमती है इसका नाम गोमती रिवर के ऊपर रखा गया था और इसको 16 अप्रैल 1988 में कमीशन किया गया था इंडियन नेवी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, which state government has decided to abolish the physical stamp papers and launched e stamp facility? तो कौन से राज्य की सरकार है फ्रेंड जिसने देखिए जो फिजिकल स्टैम्प पेपर्स है उनको समाप्त करके और ई स्टैम्प फैसिलिटी को लॉन्च करने का जो निर्णय है वो लिया है? तो ये निर्णय लिया गया है पंजाब की सरकार के द्वारा। Earlier the e stamping facility was applicable. पहले देखो जो ये ई स्टैम्पिंग फैसिलिटी होगी ना, इससे बीस हज़ार की वैल्यू पर ही एप्लीकेबल होगी। उसके बाद इसको एक the government is extending this facility to stamp paper for all denominations, मतलब जो एक रुपये से स्टार्ट होंगे और बीस हज़ार तक, तो वहाँ तक ही ये एप्लीकेबल रहेगी। उसके बाद धीरे धीरे करके इसको आगे बढ़ाया जाएगा। बात करते हैं फ्रेंड पंजाब की, तो कैपिटल है पंजाब की चंडीगढ़। यहाँ पे गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित और चीफ मिनिस्टर यहाँ पे नए बने हैं, आम आदमी पार्टी से हैं ये भगवंत मान। जो पंजाब में एक सिटी है अमृतसर सिटी, ये फिफ्टीन सेवेंटीज़ के टाइम पे इसकी स्थापना की गई थी बाय सिख गुरु रामदास और ये साइट है हरमिंदर साहिब द होलीएस्ट गुरुद्वारा, जिसे गोल्डन टेम्पल के नाम से भी जानते हैं। पंजाब से रिलेटेड कुछ और करंट अफेयर्स देख लीजिए। पंजाब के जो चीफ मिनिस्टर हैं इस टाइम पे भगवंत मान, उन्होंने लोक मिलनी स्कीम शुरू करी थी पब्लिक कंप्लेंट्स को रिड्रेसल करने के लिए। पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने ही जगन्नाथ रथ यात्रा को स्टेट फेस्टिवल का दर्जा दिया। पंजाब पहला इंडियन स्टेट बना जिसने tissue culture based seed potato rules को अप्रूवल दिया है। और पंजाब के जो former chief minister Charanjit Singh Channi हैं, उन्होंने मेरा घर मेरे नाम की जो स्कीम है वो भी शुरू करी।
चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। फ्रेंड्स देखिए, हम लोगों को ना जिस क्वेश्चन से जितना पढ़ना है हमें उतना ही चीज़ें याद रखनी है। अगर आप इसी तरीके से हैंडल करेंगे ना सभी चीज़ों को तो बहुत आराम से आप लोग इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company has launched the India's first rupee based crypto rupee index. ये कौन सी कंपनी है जिसने भारत का पहला रुपया आधारित क्रिप्टो रुपया सूचकांक को जारी किया है? तो अगर बात करते हैं कंपनी का नाम, तो इसका नाम है कॉइन स्विच। तो ये है कंपनी का नाम। In the country's first benchmark index to measure the performance of the rupee based crypto market. भाई देखिए, जो रुपये बेस्ड क्रिप्टो मार्केट है उसके परफॉर्मेंस को मीज़र करने के लिए ये कंट्री का पहला बेंचमार्क इंडेक्स होगा। और इसी इंडेक्स को अगर हम बात करें लॉन्च किसने किया है, तो कॉइन स्विच कंपनी है जो कि इंडिया की लार्जेस्ट क्रिप्टो इन्वेस्टिंग एप्लीकेशन है। इसने इस इंडेक्स को रिलीज़ किया है। तो आपको ये यहाँ से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए हमसे क्या बोलता है, Who has been appointed as the Director General of National Informatics Centre? तो जो राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र है वहाँ पे डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर हो जाएगा राजेश गेरा। तो ये नेशनल इंफॉर्मेटिक्स जो सेंटर है वहाँ पे ये डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किए गए हैं। ये करंट में यहाँ के डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल थे, लेकिन अब इनको डायरेक्टर जनरल बना दिया गया है। जो एनआईसी है, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर है, ये ministry of electronics information technology के अंडर वर्क करता है। इसके एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 1976 में। और ये करता क्या है, देखो ये सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट्स के जितने भी जो टेक्नोलॉजी ड्राइवन सॉल्यूशंस है ना, उनको प्रदान करने का काम करता है। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है। रिसेंट के और अपॉइंटमेंट्स देख लिए। हिमंता बिस्वा सरमा ये री इलेक्ट हुए हैं as a president of Badminton Association of India. इसके अलावा देखिए शशि सिन्हा ये Broadcast Audience Research Council of India के चेयरमैन बने। नेक्स्ट नेम है गिलबर्ट हुआंगबो, ये इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के नेक्स्ट डायरेक्टर जनरल बने हैं। और संजय बजाज ये अपॉइंट हुए हैं as a president of Confederation of Indian Industry. तो फ्रेंड्स ये हमारे कुछ और अपॉइंटमेंट्स भी हैं जिनको हमें याद रखना है। चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है देखिए, the Indian the India Indian men's hockey team has won dash medal in Hockey Asia Cup 2022 after defeating Japan 1-0। तो भारत जो मेंस की हॉकी टीम है ना, देखिए उन्होंने जापान को हराकर एशिया कप में कौन सा मेडल जीता है?
तो इंडिया की मेंस टीम ने जो है ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, इसमें ब्रॉन्ज मेडल जीता है। इंडिया के जो कैप्टन है बीरेंद्र लाकरा, उन्होंने उनको player of the match award के लिए सिलेक्ट किया गया, उनको चुना है for his sturdy defensive work. तो अपनी मजबूत रक्षात्मक कार्य के लिए उनको प्लेयर ऑफ द मैच उन्होंने जीता है। अगर हम टाइटल की बात करते हैं तो ये टाइटल किसने जीता है? तो साउथ कोरिया ने जो है ये टाइटल जीता है मलेशिया को डिफीट करके। और ये इसका एडिशन कौन सा हुआ था? तो याद रखेंगे फ्रेंड्स, ये इसका हुआ था इलेवेंथ एडिशन और इंडिया इसमें थर्ड प्लेस पे रहा, यानी इंडिया ने इसमें ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। अब यहाँ पे देखिए हॉकी की बात ही होती है तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ये हॉकी को रेगुलेट करने वाली संस्था है। इसकी स्थापना 1924 में हुई। इसका हेडक्वार्टर है लोसन स्विट्ज़रलैंड में। प्रेसिडेंट का नाम है डॉक्टर नरेंद्र ध्रुव बत्रा और सीईओ है इसके थियरी will. Membership है में इसकी 137 नेशनल एसोसिएशन है। अभी रिसेंटली मैंने आपको बताया था कि जो इंडिया की मेंस हॉकी टीम है वो कौन से प्लेस पे आ गई है। जो वर्ल्ड रैंकिंग है उसमें फोर्थ प्लेस पे है। वहीं अगर हम वुमेंस टीम की रैंकिंग की बात करते हैं तो वुमेंस टीम जो है वो सिक्स प्लेस पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो पूछा गया है which country has won its first ever medal at the IBSA Judo Grand Prix in June 2022? तो इस ग्रैंड प्रिक्स में पहली बार जो है अपना मेडल जीता है कौन सी टीम ने? तो सही आंसर हो जाएगा इंडिया। तो पहली बार जो है वो इंडिया ने मेडल जीता है इस ग्रैंड प्रिक्स में, जूडो ग्रैंड प्रिक्स में। इसका वेन्यू यानी ये हुई कहाँ पे थी? नूर सुल्तान कजाकिस्तान में हुई थी। इंडियन ब्लाइंड और पैरा जूडो एसोसिएशंस जुडोको कपिल पार परमार जो है उन्होंने इस इवेंट में कौन सा मेडल जीता है? ब्रॉन्ज मेडल जीता है। देखिए ये जो ग्रैंड प्रिक्स होती है ना, इसको दो क्लासिफिकेशन सिस्टम में डिवाइड किया हुआ है, जे वन और जे टू कैटेगरीज। जो जे वन कैटेगरीज हैं उसके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो पार्शली साइटेड हैं, जिनको थोड़ा थोड़ा दिखता है, और जे टू के जो एथलीट्स हैं वो पूरी तरीके से ब्लाइंड है। तो इस तरीके से उनको उन्होंने इसको डिवाइड किया हुआ है, इसको पार्ट क्लासीफाई किया हुआ है। कुछ और स्पोर्ट्स न्यूज़ की बात करते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए ऑस्ट्रेलिया की जो ऑस्ट्रेलिया में जो विक्टोरिया है ये होस्ट करेगा 2026 का कॉमनवेल्थ गेम। इसके अलावा देखिए नीदरलैंड ने जीता F I H junior women's hockey world cup का टाइटल। पहला Khelo India national ranking women archery tournament ये कहाँ पे होगा? जमशेदपुर में। फार्मूला वन जो ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स हुई ये जीती है चार्ल्स लेक्लर्क ने, और बहरीन ग्रैंड प्रिक्स भी किसने जीती है? चार्ल्स लेक्लर्क ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who has launched a global initiative lifestyle for the environment movement? तो इसकी ये जो पहल है ये किसने शुरू की है? आंसर हो जाएगा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने एनवायरनमेंट मूवमेंट के लिए एक
ग्लोबल इनिशिएटिव लाइफस्टाइल को लॉन्च किया है। ये जो लॉन्च किया गया है life global call for papers, तो इसके शुरुआत की है, जिसमें क्या होगा, जितने भी देखिए जो जो शिक्षाविद हो गए, जो अकेड-, अकेडमिक्स हैं, उनके यहाँ पे आइडियाज़ को इनवाइट किया गया और उन आइडियाज़ से जो इंडिविजुअल्स हैं ना, उनको इन्फ्लुएंस किया जाएगा कि वो एनवायरनमेंट कॉन्शियस जो लाइफस्टाइल है उसको अडॉप्ट कर सके। एक तरीके से पर्यावरण के प्रति आप जागरूक हो सकें, तो उसके लिए जो लाइफस्टाइल आपका होना चाहिए ना, तो वो उसके लिए आपको यहाँ पे इन्फ्लुएंस या आपको प्रभावित किया जाएगा। ये जो आइडिया आया है लाइफ का ना, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था प्राइम मिनिस्टर के द्वारा ड्यूरिंग कोप ट्वेंटी सिक्स को, जो कि हुआ था ग्लासगो में 2021 में। तो उस टाइम पे जो है ना इसको इंट्रोड्यूस किया गया था और अब इसे लॉन्च किया गया है। कुछ और इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं तो देखिए अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने वर्ल्ड का पहला nano urea liquid plant inaugurate किया गुजरात के कलोल में। जो विवेक कुमार हैं ये आईएफएस ऑफिसर हैं और ये प्राइम मिनिस्टर के प्राइवेट सेक्रेटरी अपॉइंट हुए हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने प्रधानमंत्री संग्रहालय का इनॉग्रेशन किया न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in which state union minister Mansukh Mandaviya has inaugurated the national food laboratory of FSSAI. तो कौन से राज्य में ये नेशनल फूड लेबोरेटरी का उद्घाटन किया गया है? आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बिहार। अच्छा, किसके द्वारा किया गया है तो ये भी हमें याद रखना है, मनसुख मांडविया जी ने इसका इनॉग्रेशन किया है। अब ये जो लैब लेबोरेटरी ना क्या काम करेगी, देखिए जो इंडो नेपाल बायलेटरल एग्रीमेंट है ना, उसके तहत जो फूड इंपोर्ट होता है, जो samples food import, food samples जो इंपोर्ट होते हैं उसके टेस्टिंग में कम समय लगेगा। तो जो आपके रक्सौल फ्रॉम नेपाल, तो नेपाल से जो रक्सौल से लाए जाते हैं फूड सैंपल्स, उनकी यहाँ टेस्टिंग होगी। इससे समय इसलिए कम बचेगा क्योंकि पहले क्या होता था, जितने भी इम्पोर्टेड सैंपल्स थी ना, वो नेशनल फूड लेबोरेटरी कोलकाता भेजे जाते थे टेस्टिंग के लिए। तो कोलकाता की डिस्टेंस थोड़ी सी मतलब आप कह लीजिए दूर पड़ती थी, तो बिहार में इसको खोला गया है। तो अब क्या होगा कि इससे टाइम की काफ़ी ज़्यादा बचत हो जाएगी। बात करती हैं फसाई यानी food safety and standards authority of India. इसकी शुरुआत हुई थी अगस्त 2011 में। हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में और इसके चेयरपर्सन है रीता टियोटिया। जो फसाई है ना, इसे food safety and standards act 2006 के तहत इसको जो है वो स्टेबलाइज किया गया था।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which state government has decided to ban all single use plastics from July 2022? तो कौन से राज्य की सरकार ने जुलाई से सभी जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक वाली चीज़ें होती हैं उनके ऊपर पूरे तरीके से बैन लगाने का डिसीज़न लिया है? तो ये डिसीज़न लिया गया है पंजाब सरकार के द्वारा। तो ये जो अनाउंसमेंट है ये वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के ओकेज़न पर ये अनाउंसमेंट करी गई है और decision to set up 55 sewage treatment plant across the state to establish the Shaheed Bhagat Singh Punjab State Environment Award was also announced during the event. तो ये जो अवार्ड है ना, इसकी अनाउंसमेंट भी इस इवेंट के दौरान की गई, जो कि कब हुआ था? वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के दिन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state chief minister has reconstituted the council of ministers of the state? तो भाई कौन से राज्य में मुख्यमंत्री ने राज्य की जो मंत्री परिषद है ना उसका पुनर्गठन किया है, उसको दोबारा से देखिए चुना गया है। तो ये कहाँ पे किया गया है? तो उड़ीसा में किया गया है। तो उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, उन्होंने यहाँ पर आप देख सकते हैं 21 मिनिस्टर्स को जो है वो इंक्लूड किया है और फेरबदल करी है, मतलब सात पहली बार और तीन महिलाओं सहित 21 यहाँ पर मिनिस्टर्स को इंक्लूड किया गया है। और पहली बार उड़ीसा की पॉलिटिकल हिस्ट्री में ऐसा हुआ है कि सारे के सारे जो मिनिस्टर्स हैं ना उन्होंने क्विट किया है और फिर से दोबारा से जो है वो रीअपॉइंट हुए, मतलब फेरबदल हुई है और ये ऐसा पहली बार हुआ है उड़ीसा की पॉलिटिकल हिस्ट्री में। अब बात करते हैं थोड़ी सी उड़ीसा की। तो आप यहाँ पे अगर हम इसको थोड़ा सा जूम कर लें मैप को, तो हम उड़ीसा की लोकेशन देख सकते हैं मैप में। तो आप देख सकते हैं ये हमारा स्टेट कौन सा है, ये है उड़ीसा स्टेट। उड़ीसा की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो इसके एस्टेब्लिशमेंट फर्स्ट अप्रैल 1936 को हुई। पहले अप्रैल को उत्कल दिवस के नाम से सेलिब्रेट किया जाता है। कैपिटल है उड़ीसा की भुवनेश्वर, सीएम है नवीन पटनायक, गवर्नर है गणेशी लाल। लोकसभा सीटें हैं 21, राज्यसभा सीटें हैं 10 और असेंबली सीट है 147। जो सन टेम्पल है जिसको कहा जाता है ब्लैक पगोडा के नाम से भी, ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में भी इंक्लूड है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेक में आपको याद रखना है चिल्का लेक, जो कि लार्जेस्ट ब्रेकिश वाटर लेक है भारत की और इसे लगून लेक के नाम से भी जानते हैं। जो हीराकुंड डैम है ये लॉन्गेस्ट डैम है पूरे वर्ल्ड में और जो कि महानदी रिवर पे बना हुआ है। इंपॉर्टेंट स्टेडियम्स में याद रखेंगे कलिंग स्टेडियम है यहाँ पे, एक बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम याद रखिएगा, ये एग्जाम में ज़्यादातर पूछ लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, which state's cabinet has approved the proposal to remove the governor as a visitor to private universities? तो क्वेश्चन में पूछा गया है देखिए कि किस राज्य की जो कैबिनेट है उन्होंने जितनी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी है वहाँ पे विजिटर यानी अतिथि के रूप में गवर्नर को हटाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। तो ये कहाँ पे हुआ है? आंसर हो जाएगा वेस्ट बंगाल। तो कैबिनेट ने अप्रूवल ये दिया हुआ है, देखिए जो चीफ मिनिस्टर हैं वो एक तरीके से जितने भी सरकारी विश्वविद्यालय जो यूनिवर्सिटी है ना वहाँ पे चांसलर उनको बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। Now to be implemented these bills need to get consent from the governor before becoming an act. तो अधिनियम बनने से पहले राज्यपाल से भी यहाँ पर सहमति लेनी होगी। तो यहाँ पे स्टेट का ध्यान रखिएगा वेस्ट बंगाल। तो वेस्ट बंगाल यहाँ पे है बिल्कुल बांग्लादेश के साथ पूरी ये सीमा अपना साझा करता है। कैपिटल है कोलकाता, सीएम है ममता बनर्जी, गवर्नर है जगदीप धनखड़। हेरिटेज साइट में यहाँ का सुंदरबन नेशनल पार्क इंक्लूड है। बक्सा टाइगर रिजर्व है यहाँ पे, गोरुमारा नेशनल पार्क है, जल्दापारा नेशनल पार्क है, न्यूरा वैली नेशनल पार्क है। ये सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके वेस्ट बंगाल से। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, SBI foundation has partnered with dash for digital learning programme in June 2022। तो अभी रिसेंटली एसबीआई फाउंडेशन ने देखिए खान एकेडमी के साथ जो है पार्टनरशिप करी है, किस चीज़ के लिए? डिजिटल लर्निंग प्रोग्राम के लिए। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, जो एसबीआई फाउंडेशन है ना ये अब स्कूल को लॉन्च करेगा, जो कि एक डिजिटल लर्निंग प्रोग्राम है स्टूडेंट्स के लिए, जो क्लास फर्स्ट से टेंथ तक के बच्चे हैं उनके लिए एक डिजिटल लर्निंग प्रोग्राम है और इसी के लिए खान एकेडमी के साथ में पार्टनरशिप करी गई है। ये जो प्रोग्राम है ये इंग्लिश, हिंदी और कन्नड़ लैंग्वेज में अवेलेबल है। इसका मेन उद्देश्य ये है कि जो लर्निंग गैप है उनको रिड्यूस करना और एक सॉलिड फाउंडेशन, मतलब मैथ्स में एक सॉलिड फाउंडेशन बिल्डअप करना, क्योंकि जो जब हमारा बेस बहुत अच्छे से बिल्डअप होगा ना तो हम आगे अच्छे से सभी चीज़ों को कवर अप करते रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, which movie has won the glow golden conch award for the best documentary film at M I F F two thousand twenty two. तो देखिए ये जो अवार्ड सेरेमनी है ना, इसमें गोल्डन कॉन्च का अवार्ड किसने जीता है बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म के लिए? आंसर हो जाएगा turn your body to the sun. ये एक डच डॉक्यूमेंट्री है, तो इसने गोल्डन कॉन्च अवार्ड जीता है। और the top award of Mumbai International Film Festival for documentary short fiction and animation film was present by, किसके द्वारा प्रेजेंट किया गया? महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी के द्वारा। तो इसमें गोल्डन कॉन्च एक सर्टिफिकेट और कैश प्राइस में वन मिलियन रुपीस यहाँ पर दिए गए हैं।
कुछ और अवार्ड्स की बात करते हैं तो फ्रेंड्स देखिए चमेली देवी जो जैन अवार्ड 2021 इससे सम्मानित किया गया है आरिफा जौहरी को। BBC India sports women of the year award 2021 दिया गया Mirabai Chanu. Governor of the year 2022 ये जीता है मारियो मार्सेल ने। पहले पैरा एथलीट बने जिन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, उनका नाम है देवेंद्र झाझरिया। एवल प्राइज 2022 किसे मिला है? American mathematician Dennis P Sullivan को। तो ये सभी इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, who has been appointed as a new managing director and chief executive officer of Union Bank of India. Union Bank of India में अभी नई मैनेजिंग डायरेक्टर बनी है ए मनी मेखलाई। तो इनका नाम ध्यान रखिएगा, ए मनी मेखलाई। ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में अभी रिसेंटली मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट हुई हैं और अगले तीन सालों के लिए ये इस पद पर अपॉइंट हुई। इन्होंने रिप्लेस किया है जी राज, राज किरण राय को। 1988 में विजया बैंक से उन्होंने अपना करियर शुरू किया था और 2019 में she was appointed as an executive director at Canara Bank. बात करते हैं friends Union Bank of India की, तो इसकी शुरुआत 1919 में हुई। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके फाउंडर कौन थे? सेठ सीताराम बॉर्डर। ये one of the largest public sector banks में से आता है। रिसेंट अपॉइंटमेंट में देखिए जेबियर ओलिवन, ये मेटा के नई चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर बने हैं। सुजोई लाल लाल थाउसेन, ये सशस्त्र सीमा बल में डायरेक्टर जनरल बने। इसके अलावा national asset reconstruction company limited ने नटराजन सुंदर को मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ पद पे अपॉइंट किया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, who became the first gold medalist in Khelo India Youth Games 2021। तो 5 जून को ही देखिए इसकी शुरुआत हुई थी इन गेम्स की और पहला जो गोल्ड मेडल जीता है वो किसने जीता है? तो उनका नाम है काजोल सरकार। तो काजोल सरकार ने जो है वो पहला bronze medal, sorry gold medal जीता। इससे पहले 2021 में जो यूथ नेशनल गेम्स हुए थे पटियाला में, वहाँ पे उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। She has lifted a total of 113 KG in the women's 40 KG category. तो आपको ध्यान रखना है इनका नाम।
Next question is India Israel, यहाँ पे हमें कंट्री का नाम बताना है, and the US have formed a new four nations grouping जिसको नाम दिया है I two U two. Very important और बहुत ही इंटरेस्टिंग भी देखिए इसका नाम है। तो अब यहाँ पे अगर हम कंट्री की बात करते हैं तो ये कौन सी कंट्री हो जाएगी? यूएई।
अब देखिए यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात क्या होती है। यहाँ पे क्या था, आई टू और you to, it means आई से भी दो कंट्रीज़ है और यू से भी दो कंट्रीज़ है। तो आई फोर हो गया India and Israel and U से आपका हो गया यूएस और यूएई। तो चार कंट्रीज़ का अभी एक नया ग्रुप जो है वो फॉर्म हुआ है। ये ग्रुप क्या करेगा कि जो अमेरिकन अलायंस है ना, उनको पुनर्जीवित करने के लिए जो यूएस के एफर्ट्स हैं उन्हीं का ही ये पार्ट है, उसी के लिए इसको फॉर्म किया गया है। पहली बार जो इसका वर्चुअल समिट होगा इस ग्रुप का वो जुलाई 2022 में होगा और उन इस समिट को जितने भी मेंबर कंट्रीज़ हैं, चार कंट्रीज़ हैं इसमें, उन सभी के जो हेड हैं वो इसको अटेंड करेंगे। तो चारों कंट्रीज़ का नाम में से कोई सा भी पूछ सकते हैं देखिए, तो इसलिए चारों ध्यान रखिएगा, इंडिया, इसराइल, यूएस और यूएई आपकी चार कंट्रीज़ हो जाएंगी। नेक्स्ट देखिए question, what is the rank of India in the world competitiveness index for the year 2022? तो इंडेक्स और रैंकिंग से फ्रेंड्स ज़रूर आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, तो इसलिए इसको कवर कर, करके ज़रूर जाएं। तो जो वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स है यानी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक, इसमें भारत की जो रैंक रही है वो है 37 प्लेस पे। अब टॉप कंट्रीज़ पे बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डेनमार्क, ये कंपैरिजन है। देखिए डेनमार्क 2021 में थर्ड प्लेस पे था, लेकिन अगर हम 2022 की बात करते हैं तो डेनमार्क के फर्स्ट प्लेस पे और स्विट्ज़रलैंड अब सेकंड प्लेस पे पहुँच गया। यहीं अगर देखिए भारत की पोजीशन की बात करते हैं तो भारत 2021 में था 43 प्लेस पे और अब किस पे आ गया है, 37 प्लेस पे आ गया है। तो आपको सिंपली फर्स्ट प्लेस ध्यान रखना है और इंडिया का प्लेस ध्यान रखना है, ठीक है। ये जो इंडेक्स है इसमें 63 नेशंस की लिस्ट है which has been compiled by the Swiss based International Institute for Management Development. तो इन्होंने इसे कंपाइल किया है, पहली बार इसे 1989 में पब्लिश किया गया था। कुछ और रैंकिंग्स की बात करते हैं तो देखिए अभी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम्स की ट्रेवल और टूरिस्ट डेवलपमेंट इंडेक्स आई, जिसमें भारत रहा 54 प्लेस पे। टॉप कंट्रीज़ पे हैं इसमें जापान, यूएस और Spain. World press freedom index में भारत जो है वो वन फिफ्टीथ रैंक पे है और टॉप कंट्री पे है Norway. International intellectual property index में भारत की रैंक है 43 एंड टॉप प्लेस पे है यूएसए। तो इसी तरीके से हमें और भी रैंकिंग्स के बारे में ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, United States President Joe Biden has nominated Indian origin physicist as his scientific adviser. तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना हमें उनका नाम बताना है। तो यूनाइटेड स्टेट्स के जो प्रेसिडेंट हैं जो बाइडेन, उन्होंने किस इंडियन ओरिजिन फिजिसिस्ट को, यानी जो भौतिक विज्ञानी है, उनको अपने साइंटिफिक एडवाइज़र के रूप में जो है वो नॉमिनेट किया है। इनका नाम है आरती प्रभाकर। तो ये इंडियन ओरिजिन है, यानी भारतीय मूल की हैं और इनको as a scientific adviser appoint किया गया है।
She will be named director of the White House Office of Science and Technology और उन्होंने एरिक लैंडर को रिप्लेस किया है। तो बस आपको सिंपली यहाँ से इतना ही ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which countries NSA chaired the meeting of the twelfth meeting of BRICS National Security Advisers? तो जो ब्रिक्स की राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की जो बैठक हुई है, इसकी अध्यक्षता किस देश के एनएसए यानी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स ने करी है? तो राइट आंसर is China. तो चाइना देश के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स हैं उन्होंने इसको इसकी अध्यक्षता करी है। अब देखिए इसमें याद रखेंगे Yang Jiechi, a member of political bureau of CPC central committee, उन्होंने इस मीटिंग की अध्यक्षता करी। कहाँ पे हुई है मीटिंग? बीजिंग में। इस मीटिंग को Brazil, Russia, India, South Africa के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स हैं उन्होंने अटेंड किया है। क्योंकि अगर हम ब्रिक्स की बात करते हैं तो ब्रिक्स में कितनी कंट्रीज़ हैं? पाँच कंट्रीज़ हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है ब्रिक्स कंट्रीज़ के लिए to enhance political and security cooperation. तो पॉलिटिकल और सिक्योरिटी सहयोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये प्लेटफॉर्म है ब्रिक्स देशों के लिए। ब्रिक्स की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो 16 जून 2009 को इसकी स्थापना हुई है। अब देखिए इस मीटिंग में इंडिया की तरफ से थे prime minister Narendra Modi ji, Russia की तरफ से थे president Vladimir Putin, South Africa के president Cyril Ramaphosa, Brazil president Jair Bolsonaro और चाइना तो ने इसे होस्ट किया था इस बार, और प्रेसिडेंट कौन है? शी जिनपिंग। तो ये हमें ध्यान रखना है। कुछ और न्यूज़ की बात करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर मीटिंग की ही बात हुई है तो, तो देखिए अभी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हुई और कौन सी नंबर की? ट्वेल्थ नंबर की, और ये हुई कहाँ पे? जेनेवा, स्विट्ज़रलैंड में। थर्ड जो ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो हुआ है ये न्यू दिल्ली में स्टार्ट हुआ। श्रीमती मीनाक्षी लेखी जो कि state for culture external affair की स्टेट मिनिस्टर हैं, उन्होंने सेवेंथ ब्रिक्स कल्चर मिनिस्टर्स की मीटिंग को अटेंड किया है और इस मीटिंग को होस्ट किसने किया था? पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना ने। तो सिंपली मीटिंग या कोई कॉन्फ्रेंस होती है फ्रेंड्स तो इसमें भारत की तरफ से कौन पार्टिसिपेट कर रही हैं, कहाँ पे वो मीटिंग हो रही है और उस मीटिंग को कौन सी कंट्री होस्ट कर रही है, तो ये दो तीन तरीके से हमें क्वेश्चन एग्जाम में मिल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, रिसेंटली भारत के द्वारा किस मिसाइल का सक्सेसफुली टेस्ट किया गया है? तो अभी फ्रेंड्स रिसेंटली जो है देखिए पृथ्वी सेकंड का परीक्षण किया गया है। इसका जो परीक्षण है ना ये उड़ीसा रेंज में किया गया, ये हमें याद रखना है, इसलिए मैंने इसको हाईलाइट भी किया हुआ है। जो पृथ्वी सेकंड है ना ये एक शॉर्ट रेंज की बैलिस्टिक मिसाइल है और अगर हम इसकी बात करते हैं कि कितना वॉरहेड्स को लेके जा सकती है, 500 टू
किलोग्राम एंड ये पावर्ड है लिक्विड प्रोपल्शन ट्विन इंजन्स के द्वारा ये संचालित है। तो अभी रिसेंटली देखिए इसका परीक्षण हुआ है और पृथ्वी टू जो है पहली बार इसको टेस्ट फायर किया गया था ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जनवरी 1996 को और इसकी जो डेवलपमेंट स्टेज है वो 2004 में पूरी तरीके से कंप्लीट हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which government department is going to launch A I enabled common single pension portal. तो इस पोर्टल को कौन से डिपार्टमेंट जो है वो लॉन्च करने जा रहा है? तो डिपार्टमेंट है department of pension and pensioners welfare. तो ये जो डिपार्टमेंट है ये A I enabled common single pension platform को लॉन्च करने जा रहा है। ये प्लेटफॉर्म हेल्प करेगा जितने भी पेंशन्स हैं ना उनकी प्रोसेसिंग, उनकी ट्रैकिंग और उनके डिसबर्सल यानी उनके वितरण में। It will send automatic alert to pensioners and superannuated elder citizens to bring complete ease of living for central government pensioners. यानी आपको देखिए जो पेंशनर्स हैं जिनकी पेंशन्स हैं उनको ये ऑटोमेटिक अलर्ट सेंड करता रहेगा। तो उसी के लिए इस पोर्टल को जो है वो लॉन्च कर रहा है department of pension and pensioners welfare. तो उनके द्वारा इसे लॉन्च किया जा रहा है। अगला है पद्म विभू Padma Bhushan awardee and renowned linguistic professor dash passed away. तो यहाँ पे देखिए हमें इनका नाम बताना है कि इनका नाम क्या है। तो ये पद्म भूषण से सम्मानित हैं और इनका नाम है गोपी चंद नारंग। तो फ्रेंड्स गोपी चंद नारंग हाल ही में देखिए इनका निधन हुआ है और ये पद्म भूषण से सम्मानित हैं। साथ ही में साहित्य अकादमी अवार्ड भी इनको मिला है। इन्होंने 65 स्कॉलरी एंड क्रिटिकल बुक्स को पब्लिश किया है जो कि लिटरेचर, पोइटिक्स और कल्चर स्टडीज़ से रिलेटेड हैं, उर्दू, हिंदी, इंग्लिश लैंग्वेजेस में। He was professor emeritus at the University of Delhi and Jamia Millia Islamia. तो इसमें ये प्रोफेसर भी रहे थे। कुछ और ऑबिट्रीज़ की बात करते हैं तो अभी देखिए santoor maestro and Padmashri awardee Bhajan Sopori, इनका अभी 73 की एज में निधन हुआ। फॉर्मर अल्बानिया के प्रेसिडेंट बुजर निशानी, इनका हेल्थ प्रॉब्लम की वजह से 55 एज की उम्र में निधन हुआ है। फॉर्मर ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर हैं एंड्रू साइमंड्स, इनका कार क्रैश में निधन हुआ। यूएई के प्रेसिडेंट और अबू धाबी के ruler Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, इनका भी अभी हाल ही में निधन हुआ है। तो ऑबिटरीज से भी देखा जा रहा है कि एक ना एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ रही हैं, तो कवर आप लोग ज़रूर करके जाएं।
अगला क्वेश्चन है, which city has become the first city in the country to get a processed steel slag road. तो देखिए, जो इंडस्ट्रियल वेस्ट होता है ना, उसे कहते हैं प्रोसेस्ड स्टील स्लैग। तो इससे सड़क पाने वाला देश का पहला शहर कौन सा बन गया है? तो शहर का नाम हो जाएगा Surat is the right answer. तो सूरत जो है वो पहला शहर बना। ये जो रोड है ना, ये सिक्स लेन हाईवे बना है जो कि वेस्ट जो स्टील होता है ना उससे, और इसको इनॉग्रेट किया है स्टील मिनिस्टर रामचंद्र प्रसाद सिंह के द्वारा। ये जो रोड है इसे जॉइंटली बनाया है सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट और Arcelor Mittal Nippon steel India ने मिलके। तो आपको शहर ध्यान रखना है सूरत, और सूरज कौन, सूरत कौन से स्टेट में है? तो सूरत सिटी है गुजरात में। तो अब गुजरात की बात कर लेते हैं। कैपिटल है गांधीनगर, यहाँ के सीएम है भूपेंद्र पटेल, गवर्नर है Acharya Devvrat. Important national park Gir forest, black buck, Vansda, Gulf Kutch marine national park, ये सभी आपके इंपॉर्टेंट हैं गुजरात से। फोक डांसेस है यहाँ के डांडिया, भावई, तिपन्नी, पढ़र और गरबा, तो ये इंपॉर्टेंट फोक डांसेस हैं। अगला क्वेश्चन है friends, which states have been granted additional centre assistance under the national disaster response fund. तो एनडीआरएफ के तहत कौन से जो स्टेट्स हैं जिनको एडिशनल जो है सहायता प्रदान की गई है? तो स्टेट्स का नाम है राजस्थान एंड नागालैंड, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो राजस्थान और नागालैंड जो है ना, ये ड्रॉट से जो है वो काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट थे 2021 अगर 22 की बात करते हैं, इसलिए जो गवर्नमेंट है ना उन्होंने एडिशनल सपोर्ट की यहाँ पे बात करी है। तो आप देख सकते हैं राजस्थान के लिए अराउंड 1000 करोड़ रुपए अप्रूवल किए गए और नागालैंड के लिए अराउंड 39 करोड़ रुपए का जो अप्रूवल है वो दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company announced a startup accelerator programme for women founders. तो वुमेन फाउंडर्स के लिए startup accelerator programme accelerator programme की घोषणा किसने करी है? तो कंपनी कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा गूगल ने इसकी अनाउंसमेंट करी है। ये जो प्रोग्राम है ये एक तरीके से जो चैलेंजेस आते हैं उनको एड्रेस करेगा, जैसे कि फंड रेजिंग, हायरिंग, तो उन सभी चैलेंजेस को, उन सभी चुनौतियों का समाधान करने में मदद करेगा। और ये प्रोग्राम जो है स्पेशल फोकस करेगा उन एरियाज़ में, जैसे कि access to network, capital, hiring challenges, mentorship. तो इस तरीके से ये जो एरियाज़ हैं ना उनके ऊपर पूरा यहाँ पे फोकस किया जाएगा। बात करते हैं फ्रेंड्स गूगल की। गूगल की स्थापना हुई थी 4 सितंबर 1998। इसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएस में है और इसके जो सीईओ हैं उनका नाम है सुंदर पिचाई।
Next question is who has been appointed as a new Lokayukta of Karnataka? तो कर्नाटक के अभी हाल ही में नए लोकायुक्त कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा जस्टिस बी एस पाटिल। तो जस्टिस बी एस पाटिल ये अभी लोकायुक्त बने हैं कौन से स्टेट में, ऐसे भी पूछ सकते थे, तो आपका आंसर क्या हो जाता? कर्नाटका में। तो बी एस पाटिल पहले कर्नाटका हाई कोर्ट में ये जज थे और लोकायुक्त के रूप में नियुक्त होने से पहले उनको जो है उप लोकायुक्त के रूप में उन्होंने कार्य किया है। और कर्नाटका में देखिए जो लोकायुक्त की पोजीशन थी ना वो जनवरी से वैकेंट है, यानी खाली है, क्योंकि यहाँ पे जो पहले लोकायुक्त थे जस्टिस पी विश्वनाथ शेट्टी, उनका पूरा पाँच साल का टर्म कंप्लीट हो गया था, वो रिटायर हो गए थे, उसके बाद से ये पोस्ट खाली थी और अब कौन अपॉइंट हुए हैं? Justice B S Patil. Next question देखिए हमारा है, who among the following inaugurated Kranti Gatha? तो जो क्रांति गाथा है इसे किसने इनॉग्रेट किया है? राइट आंसर हो जाएगा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने क्रांति गाथा का उद्घाटन किया है। It is a newly created gallery of Indian revolutionaries inside the underground British era bunker at Raj Bhavan in Mumbai. तो देखिए क्रांति गाथा जो है ना वो एक गैलरी है। तो मुंबई में जो राजभवन है ना उसमें अंडरग्राउंड जो ब्रिटिश एरा बंकर है वहाँ पे इंडियन रेवोल्यूशनरी की एक नई एक नई क्रिएटेड गैलरी है। और ये जो बंकर था ना ब्रिटिश एरा बंकर, इसको डिस्कवर किया गया था राजभवन के नीचे कब? 2016 में। तो इसी जो ये गैलरी है ना इसको इनॉग्रेट किसने किया है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, from which railway station the first train under the Indian Railway Bharat Gaurav scheme was flagged off? तो भारतीय रेलवे की जो भारत गौरव योजना है इसके तहत पहली ट्रेन को किस रेलवे स्टेशन से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया है? तो इसे फ्लैग्ड ऑफ किया गया है कहाँ से? कोयम्बटूर से। ठीक है, और ये किसके तहत है? भारत गौरव स्कीम के तहत इसको शुरू किया गया है। इसको नॉर्थ रेलवे स्टेशन कोयम्बटूर से डिपार्चर किया गया in Tamil Nadu for Sainagar Shirdi in Maharashtra. इसको ऑपरेट किया जाएगा एक प्राइवेट ऑपरेटर है साउथ स्टार रेल के द्वारा। जो theme based Bharat Gaurav train है ना, इनको जो है वो इनके अनाउंसमेंट कर दी गई थी नवंबर 2021 में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, यानी इसकी उद्देश्य क्या था इसको शुरू करने का? To showcase India's rich culture heritage. तो भारत का जो रिच कल्चर हेरिटेज है उसको प्रदर्शित करने के उद्देश्य से नवंबर 2021 में भारत गौरव ट्रेन्स की घोषणा कर दी गई थी और पहली ट्रेन शुरू हुई है जो कि कहाँ से फ्लैग्ड ऑफ हुई है? कोयम्बटूर से।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। In which city Prime Minister Modi ji is going to chair the first ever national conference of chief secretariat on June 16 and 17? तो देखिए आज और कल यानी दो दिन ये जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है चीफ सेक्रेटरीट की, इसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? मोदी जी करेंगे। लेकिन कौन से शहर में कॉन्फ्रेंस होगी? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा धर्मशाला। और धर्मशाला किसकी कैपिटल है? हिमाचल प्रदेश की। तो यहाँ पे इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया जाएगा। इसका मेन उद्देश्य ये है कि सेंटर और जो स्टेट गवर्नमेंट है ना, उनके बीच में जो पार्टनरशिप है उसको और भी ज़्यादा मजबूत करना। तीन थीम्स को यहाँ पे चूज़ किया गया है for detailed discussions at the conference. First is national education policy, second urban governance और थर्ड है क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन। यानी इसके ऊपर, इन तीनों चीज़ों के ऊपर डिटेल्स में यहाँ पे डिस्कशन किया जाएगा। कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं तो अभी अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इनॉग्रेट किया the headquarter of Indian National Space Promotion and Authorisation Centre, कहाँ पे? अ, अहमदाबाद गुजरात में। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने वर्ल्ड का पहला नैनो यूरिया लिक्विड प्लांट को का भी उद्घाटन किया है गुजरात के कलोल में। Prime Minister Modi ji is going to release benefits under the PM Cares for Children scheme, तो ये भी प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने ही रिलीज किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who has set a new javelin national record of 89.30 metre at Paavo Nurmi Games in Finland. तो फिनलैंड में देखिए पावो नूरमी गेम्स में 89.30 मीटर का जो नया जैवलिन नेशनल रिकॉर्ड है वो किसने बनाया है? आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स नीरज चोपड़ा। तो ये भी ध्यान रखिएगा कि नीरज चोपड़ा का जो संबंध है फ्रेंड्स वो जैवलिन थ्रो से है और इनका जो पहला रिकॉर्ड था वो पटियाला में 88.07 मीटर का था नेशनल रिकॉर्ड, और इसी को ही इन्होंने अभी ब्रेक किया है। फिनलैंड में इन्होंने एक नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया है 89.30 मीटर की थ्रो की है इन्होंने। अगर हम टोक्यो ओलंपिक्स में बात करते हैं तो फ्रेंड्स इन्होंने कौन सा मेडल जीता था? गोल्ड मेडल जीता था, जिसमें थ्रो कितना हुआ था? 87.58 मीटर का। अब ये जो चैंपियनशिप है ना पावो नूरमी गेम्स इन, इसमें फिनलैंड के ओलिवर हिलैंडर ने गोल्ड मेडल जीता है और उनकी थ्रो कितनी है? 89.83 मीटर। तो गोल्ड मेडल किसने जीता करिए पूछेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा फिनलैंड के ओलिवर हिलैंडर ने। और नेशनल रिकॉर्ड, क्योंकि नेशनल रिकॉर्ड हम अपने इंडिया से ही बात करेंगे, तो वो किसने बनाया है? नीरज चोपड़ा ने एक नया नेशनल रिकॉर्ड सेट किया है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, who has broken national record in men's triple jump at the ongoing national inter state athletics meet in Chennai. तो चेन्नई में देखिए जो अभी national inter state athletics meet चल रही है उसमें मेंस की ट्रिपल जंप में नेशनल रिकॉर्ड किसने ब्रेक किया है? तो इनका नाम है प्रवीण चित्रवेल। तो प्रवीण चित्रवेल ने एक नया नेशनल रिकॉर्ड क्रिएट किया है। तो उनका अगर आप देखें तो जंप में कितना है, 17.18 मीटर। ये जो प्रीवियस रिकॉर्ड था वो लखनऊ में, अ, 2014 में बनाया था पंजाब के अरपिंदर सिंह ने, और इनका कितना था जंप, 17.17 मीटर। और नया रिकॉर्ड कितना क्रिएट किया है तो तमिलनाडु के हैं ये जंपर प्रवीण चित्रवेल 17.18 मीटर के साथ में। इस एफर्ट के साथ प्रवीण चित्रवेल ने क्वालिफाई कर लिया है upcoming world championships in Oregon के लिए, तो ये भी ध्यान रखिएगा। अभी देखिए यहाँ पे हम भी मेंस की बात हुई है, कल मैंने आप लोगों को बताया था कि वुमेंस में भी ट्रिपल जंप में नेशनल रिकॉर्ड अभी ब्रोक किया है कर्नाटक की ऐश्वर्या बाबू ने। तो ये दोनों ध्यान रखिएगा, अगर मेंस में पूछेंगे तो तमिलनाडु की हैं प्रवीण चित्रवेल, और अगर वुमेंस के ट्रिपल जंप में पूछेंगे तो ऐश्वर्या बाबू। अवनी लेखारा ने गोल्ड मेडल जीता है आर एट वुमेंस की 50 metre three P S H one event में, जो कि अभी चल रही है world cup para, अ, शूटिंग गेम्स जो चल रही हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स जो अभी अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स हुई है वो किसने जीती है? रेड बुल के racer Max Verstappen.
Which country's request to change its name has been approved by the United Nations in June 2022? तो अभी रिसेंटली देखिए संयुक्त राष्ट्र के द्वारा किस देश का नाम बदलने के अनुरोध को मंजूरी दे दी गई है? तो ये कंट्री कौन सी है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? टर्की। तो टर्की जो है यहाँ पे अपना नाम चेंज कर रहा है, टर्की का नाम अब क्या होगा? तुर्की होगा, है ना। तो Turkey began the move to change its internationally recognized official name in English to Turkey है इन दिसंबर 2021। तो इसने अपना जो मूव है वो दिसंबर 2021 से शुरू कर दिया था अपने नाम को चेंज करने का। कंट्री को देखिए पहले, अ, तुर्की ही कहा जाता था। इन 1923 में जब ये इंडिपेंडेंट हुआ, इसकी डिक्लेरेशन के बाद इसका नाम तुर्-, तुर्की ही था, लेकिन उसके बाद टर्की कर दिया गया। लेकिन अब फिर से यहाँ पर टर्की के द्वारा रिक्वेस्ट की गई है कि उस, उसको अपना जो नाम है वो चेंज करना है। उनकी रिक्वेस्ट को यहाँ पे ग्रांट यानी, अ, एक तरीके से स्वीकार कर दिया गया है यूनाइटेड नेशंस के द्वारा। कुछ हम इंटरनेशनल न्यूज़ देखिए फ्रेंड्स रिवाइज करते हैं, अभी रिसेंट की ही हैं ये सारी। ब्राज़ील का जो लैंडस्केप गार्डन है सीटियो बर्ल मार्क्स, इसे यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज स्टेटस मिला, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। बेल्जियम बना पहला देश जिसने मंकी पॉक्स के पेशेंट्स के लिए क्वारंटीन कंपलसरी करा।
इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, इक्वाडोर जो है ये पहली कंट्री बनी थी जिसने वाइल्ड एनिमल्स के लिए लीगल राइट्स देने की बात कही। महात्मा गांधी ग्रीन ट्रायंगल को अनवील कहाँ पे किया गया? मेडागास्कर में। तो फ्रेंड्स ये हमारी सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है करंट अफेयर्स की, अभी रिसेंट की ही है, ऐसे ही हम धीरे धीरे करके और भी रिवाइज करते चलेंगे ताकि हम इन सभी के साथ में ना जुड़े रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which ministry has formulated the Sagarmala young professional scheme to engage talented, forward thinking and dynamic young professionals. तो जो टैलेंटेड, फॉरवर्ड थिंकिंग और जो डायनामिक यंग प्रोफेशनल्स हैं, जो ये युवा पेशेवर हैं, उनको शामिल करने के लिए कौन सी मिनिस्ट्री ने सागरमाला यंग प्रोफेशनल स्कीम की स्कीम की जो योजना है तैयार करी है? तो मिनिस्ट्री कौन सी है? The right answer is ministry of port shipping and waterways. ठीक है, तो इसके द्वारा जो है पूरा ये डिसीज़न लिया गया है। इसमें देखो किसको एंगेज किया जाएगा, जो टैलेंटेड प्रोफेशनल्स हो गए, जो फॉरवर्ड थिंकिंग, जो डायनामिक यंग प्रोफेशनल्स हैं, तो अलग-अलग वेरियस डिवीज़न्स में जो ये आप कह लीजिए सोच रखते हैं ऐसी, उन सभी जो यंग प्रोफेशनल्स हैं उनको यहाँ पे शामिल किया जाएगा। इसका मेन स्कीम का फोकस रहेगा on active on the ground learning for young professionals. जितने भी युवा पेशेवर्स हैं उनके लिए active on the ground learning जो है पूरा इसकी सीखने पर पूरा यहाँ पे फोकस किया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे सागरमाला की बात ही हुई है तो इससे रिलेटेड मैं कुछ आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन बताती हूँ। तो जो सागरमाला प्रोग्राम है ये ओरिजिनली जो है आपके लीजिए शुरू किया गया था अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा 2003 में as a maritime equivalent to the golden quadrilateral. तो स्वर्णिम चतुर्भुज के का जो मैरीटाइम इक्विवेलेंट है उसके सम, समकक्ष के रूप में इसको रखा गया था, इसको शुरू किया गया, ध्यान रखिएगा। इसको कैबिनेट के द्वारा जो है अप्रूवल कब मिला था? मार्च 2015 में। तो ये सागरमाला का जब नाम ही आया तो इससे रिलेटेड हमने ये इन्फॉर्मेशन भी ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, who has surpassed Gautam Adani to regain the spot of Asia's and India's richest man in June 2022। देखिए फ्रेंड्स ये जो लिस्ट है ना ये ऊपर नीचे होती रहती है, क्योंकि देखिए इनकम है किसी की कभी ज़्यादा हो गई, किसी की कभी ज़्यादा हो गई, तो हमेशा एग्ज़ाम जब होगा ना आपको तो इस तरीके के जो भी क्वेश्चंस होंगे, जैसे वर्ल्ड में नंबर वन पे कौन है, एशिया में कौन है, इंडिया में कौन है, तो एक बार इसको आप लोग रिवाइज़ करके ज़रूर जाएँ। तो अब गौतम अडानी को पीछे छोड़कर जो है फिर से मुकेश अंबानी जो हैं वो पहले प्लेस पर आ गई हैं एशिया और इंडिया के रिचेस्ट मैन अगर हम इनकी बात करें तो। ब्लूमबर्ग की जो बिलियनियर इंडेक्स है उसके अकॉर्डिंग जो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के चेयरमैन है मुकेश अंबानी, उनकी एट्थ स्पॉट है इन दी वर्ल्ड रिचेस्ट। अगर हम वर्ल्ड की रिचेस्ट लिस्ट में बात करते हैं तो ये एट्थ प्लेस पे आते हैं और एशिया में कौन से प्लेस पे आती हैं? पहली प्लेस पे आती हैं। वहीं देखिए जो अडानी ग्रुप के चेयरमैन हैं गौतम अडानी, ये पूरी वर्ल्ड की लिस्ट जो है उसमें नाइन्थ प्लेस में है। तो आगे पीछे इनका होता रहता है, तो इसलिए इसको याद रखें। रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड की बात करते हैं तो एक मल्टीनेशनल कंपनी है और इसकी शुरुआत 1973 में धीरूभाई अंबानी जी ने की थी। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है और इसके सीईओ कौन है? मुकेश अंबानी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which Indian Institute of Management has launched country's first agri land price index in June 2022। तो देखिए देश का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक जो है इसे लॉन्च किया है और ये लॉन्च किसने किया है? आईआईएम अहमदाबाद ने इसे लॉन्च किया है। ये अपनी तरीके का पहला इस तरीके का इंडेक्स है। ये क्या करेगा? ये देश भर में देखिए जो एग्रीकल्चर प्राइसेस का डेटा है ना, या आपके लिए जो उसकी जो क्वांटिटी कंट्रोल डेटा है उसको रिकॉर्ड करेगा, उसको प्रेजेंट करेगा। तो पूरा डेटा यहाँ पे इस इंडेक्स में रखा जाएगा। करंटली देखिए अगर हम बात करते हैं I S A L P I की, तो ये बेस्ड है या आधारित है on land listening data from six state. तो छः स्टेट्स का जो डेटा है उस पर ये पूरा का पूरा भी करंटली क्या है, ये आधारित है। अगला क्वेश्चन है, in which state India's first liquid mirror telescope has been commission in June 2022। तो भारत का ये पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप है, किस राज्य में जो है वो इसे चालू किया गया है? तो अगर हम स्टेट की बात करते हैं तो फ्रेंड स्टेट जो हो जाएगा वो उत्तराखंड हो जाएगा। तो ये जो टेलीस्कोप है ये एशिया का लार्जेस्ट टेलीस्कोप है। ये क्या करेगा? देखिए हेल्प करेगा survey the sky and make it possible to observe several galaxies and other astronomical object. तो दूसरे जो खगोलीय पिंड हो गए या अदर जो गैलेक्सीज है ना उनको देखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हेल्प मिल जाएगी। और ये टेलीस्कोप एशिया का लार्जेस्ट टेलीस्कोप है। The telescope dubbed the Indian liquid mirror telescope is built by the astronomers from India, Belgium and Canada. तो इनके द्वारा जो है इसे बिल्ट किया गया है। अच्छा फ्रेंड्स, मैं आपको ना फर्स्ट इन इंडिया से कुछ क्वेश्चंस को रिवाइज करा देती हूँ, ऐसे ही बोल के आप सुनते रहिएगा, ठीक है। इसके साथ आपको रिवीजन भी होता रहेगा। तो देखिए कंट्री का जो पहला एनिमल वॉर मेमोरियल है, थोड़ा सा पुराना क्वेश्चन है बट ये ऐसा नहीं है कि एग्जाम में नहीं बन सकता है ना, एग्जाम के लिए आपको वन ईयर का करंट अफेयर्स अच्छा होना चाहिए। तो ये कहाँ पे बनाया गया था? इसको बनाया गया था मेरठ में, तो ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा हमको ध्यान रखना है कि जो पहला स्टेट है जिसने इम्प्लीमेंट किया था ई कैबिनेट को, वो कौन सा है? तो वो है हिमाचल प्रदेश। इंडिया का जो पहला वर्ल्ड स्किल सेंटर है इसे कहाँ पे ओपन किया गया? तो इसे भुवनेश्वर में ओपन किया गया है, ये याद रखना है। जो अ, इंडिया का पहला एम्प्यूटी क्लिनिक है वो कहाँ पे शुरू किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा चंडीगढ़ में उसे शुरू किया गया था।
नेक्स्ट देखिए, इंडिया का जो पहला लेबर मूवमेंट म्यूज़ियम है ये कहाँ पे खोला गया? तो इसे खोला गया है केरला में, ये याद रखिएगा। और इसके अलावा क्या ध्यान रख सकते हैं, हाँ, कंट्री का पहला नेशनल पार्क कौन सा है जो कि इक्विप्ड है सैटेलाइट फ़ोन से? उस नेशनल पार्क का नाम क्या है? काजीरंगा नेशनल पार्क, ये हमें ध्यान रखना है। अ, कुछ और रिवाइज़ कर लेते हैं, जैसे कि जो इंडिया का पहली indigenous motor motorised wheel chair है, और इस व्हील चेयर का नाम भी क्या था? न्यू बोल्ट। इस व्हील चेयर को डेवलप किसने किया? तो याद रखेंगे आईआईटी मद्रास ने इसे डेवलप किया है। नेक्स्ट हमें को याद रखना है, कंट्री का जो पहला लेदर पार्क है ये कहाँ पे बना है? तो इसको यूपी में यानी उत्तर प्रदेश में इसको सेटअप किया गया। इंडिया का जो पहला वेटलैंड कंजर्वेशन मैनेजमेंट सेंटर है ये एस्टेब्लिश कहाँ पे किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा चेन्नई। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ पे रिवाइज़ करा दिए, तो इस तरीके से आप करते चलोगे ना रिवीजन तो बहुत अच्छे से आप करंट अफेयर स्ट्रॉन्ग कर लोगे। अब बात करते हैं उत्तराखंड स्टेट की, तो यहाँ आप देख सकते हैं मैप में यह है उत्तराखंड, नेपाल के साथ, चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करता है। इंटरनेशनल कैपिटल है इसकी देहरादून और गैरसैंण। गवर्नर है यहाँ के गुरमीत सिंह। चीफ मिनिस्टर का नाम है पुष्कर सिंह धामी। ये सभी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है यहाँ पे। कॉर्बेट है, गंगोत्री है, गोविंद नेशनल पार्क है, राजाजी नेशनल पार्क है। इसके अलावा देखिए valley of flowers national park भी कहाँ पे है आपका? उत्तराखंड में। उत्तराखंड जो है देखिए 9 नवंबर 2000 को कहाँ से अलग हुआ था? यूपी स्टेट से अलग हुआ था और ट्वेंटी सेवेंथ नंबर का स्टेट बना था हमारी इंडिया का। इसके अलावा जो यहाँ पे एक डैम है जिसका नाम है टिहरी डैम। देखिए ये टिहरी डैम जो है ना ये हाईएस्ट डैम है पूरे इंडिया में, और ये कौन सी रिवर पे है पूछ लेते हैं, तो ये ध्यान रखेंगे भागीरथी रिवर पे है। कुछ इंपॉर्टेंट टेम्पल्स हैं जैसे बद्रीनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ, ये सभी आपके कहाँ पे हैं? उत्तराखंड स्टेट में। कुछ और स्टेट न्यूज़ में देख लीजिए, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अभी रिसेंट देखिए झारखंड को टोबैको जो है वो टोबैको कंट्रोल के लिए जो है वो अवार्ड दिया है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने के अनुसार बिहार जो है इसके पास इंडिया का लार्जेस्ट गोल्ड रिजर्व है। इंडिया का जो पहला ओलंपिक वैल्यू एजुकेशन है इसे उड़ीसा में लॉन्च किया गया। यूपी की सरकार ने संभव पोर्टल लॉन्च किया for disposal of public grievance related to energy. तो ये हमें ध्यान रखना है स्टेट न्यूज़ से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन में है who has taken charge as a whole time member as a security and exchange board of India. तो सिंपली ध्यान रखिएगा कि सेबी में होल टाइम मेंबर के रूप में अभी रिसेंटली किसने कार्यभार संभाला है, तो इनका नाम है अश्विनी भाटिया। तो अश्विनी भाटिया याद रखेंगे इनका नाम।
तो ये प्रीवियसली देखिए स्टेट बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर पद पे भी इन्होंने काम किया है और अब ये सेबी में फुल टाइम या कह लीजिए होल टाइम मेंबर का पद इन्होंने संभाल लिया। सेबी की बात करते हैं तो आपको इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखनी है, securities and exchange board of India. इसकी शुरुआत 1992 में हुई, स्थापना इसकी, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और चेयरपर्सन है इसकी माधवी पुरी बुच। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as a next chief operating officer of Meta, जिसे पहले फेसबुक के नाम से जानते थे। तो फेसबुक का नया नाम क्या हो गया है? एक ही क्वेश्चन हो गया आपका, मेटा हो गया है। और मेटा में देखिए अभी नेक्स्ट चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर पद पे किसे अपॉइंट किया गया है? आंसर हो जाएगा जेवियर ओलिवन। तो इनका नाम क्या है? जेवियर ओलिवन है। She will replace, यहाँ पे शी करिएगा, she will replace Sheryl Sandberg, इनकी जगह पर ये अपॉइंट हुई, जिन्होंने मेटा से हटने के अनाउंसमेंट फर्स्ट जून को कर ली थी। मेटा जो है एक अमेरिकन मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म है जिसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ पे मिलेगा? कैलिफोर्निया में। ठीक है, तो यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा, it is an American multinational technology conglomerate based in Menlo Park, California. इसकी शुरुआत हुई थी 2004 में। अगला क्वेश्चन है हमारा, who has been appointed as a director general of Sashastra Seema Bal in June 2022। तो देखिए जो सशस्त्र सीमा बल है उसमें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है सुजोय लाल थाउसन जो है अपॉइंट किए गए हैं। ये 1988 बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं और ये सशस्त्र सीमा बल में डायरेक्टर जनरल बने हैं। Serving as a special DG in BSF till now, Thaosen is the twenty first head of the SSB. तो सशस्त्र सीमा बल के ये हेड कौन से नंबर के बने? ट्वेंटी फर्स्ट नंबर के बने हैं। जो सशस्त्र सीमा बल है गार्ड्स करता है Indian frontiers with Nepal and Bhutan.
अगला क्वेश्चन है, which country is going to host the fourteenth BRICS summit on twenty third June two thousand twenty two. तो रिसेंटली देखिए कौन सा देश है जो कि फोर्टीन्थ नंबर का जो ब्रिक्स समिट होने वाला है ट्वेंटी थर्ड जून को, इसको होस्ट करेगा। तो कौन सा देश होस्ट करेगा? आंसर हो जाएगा चाइना जो है इसे होस्ट करेगा। ये जो समिट है ना, इसकी एक थीम है और थीम क्या है इसकी? Foster high quality BRICS partnership, usher in a new era for global development. तो चाइना फोर्टीन्थ नंबर का जो, ये भी ध्यान रखिएगा कौन सा एडिशन है इसका, फोर्टीन्थ। ब्रिक्स में कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं? ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका इसमें बाद में एड ऑन हुआ है, सबसे इम्पॉर्टेंट बात, इसको ध्यान ज़रूर रखिएगा।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, India and dash have formally relaunched the free trade agreement negotiation. Bharat और साथ ही में किसने अभी दोबारा से अपने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नेगोशिएशन की जो वार्ता है वो फिर से शुरू करी है? तो ये हो जाएगा यहाँ पे आंसर यूरोपियन यूनियन। तो किस किस के बीच में हुई है? इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में। इसके अलावा जो नेगोशिएशन है have also been launched for a stand alone investment protection agreement and a graphic geographical indicators agreement. तो साथ ही में देखिए जो आईपीए है या जो जीआईएस है उसके एग्रीमेंट के लिए भी यहाँ पे बातचीत शुरू हुई है। ये देखिए भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि जो यूरोपियन यूनियन है ना वो अमेरिका के बाद दूसरा लार्जेस्ट जो है ट्रेडिंग पार्टनर है भारत का। Next question is which country has launched its third aircraft carrier जिसका नाम क्या है? फुजियान। तो अभी रिसेंटली कौन से देश ने अपना तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर फुजियान को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किस देश के द्वारा किया गया है? Answer is China. तो चाइना देखिए चाइना का ये मोस्ट एडवांस्ड, इसके अलावा as well as first fully domestically built, ये पूरी तरीके से चाइना में ही बिल्ट हुआ है। तो ये चाइना का बहुत ही एडवांस्ड कह सकते हैं आप इसको एयरक्राफ्ट को। फुजियान जो है, Fujian is the name of China's eastern coastal province of Fujian. तो चाइना का एक ईस्टर्न कोस्टल प्रोविंस है जिसका नाम फुजियान है, उसी के नाम पर जो है इसका नाम रखा गया है। चाइना का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर लियोंगिंग, इसको 2012 में कमीशन किया गया था। उसके बाद दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर इन्होंने बनाया था जिसका नाम था शानडोंग, इसका, इसको कब कमीशन किया गया था? 2019 में। और अब ये तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसका नाम क्या है? फुजियान। तो जितने भी देखिए बेसिक इन्फॉर्मेशन हम लोग यहाँ पे आपके लिए शेयर करते हैं ये सारी इंपॉर्टेंट होती हैं। अब चाइना की बात करते हैं, कुछ न्यूज़ चाइना से हम लोग रिवाइज़ करते हैं। तो देखिए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कुछ टाइम पहले ही चाइना को मलेरिया फ्री सर्टिफाइड किया गया। चाइना वर्ल्ड का दूसरा बिगेस्ट हाइड्रो पावर डैम को ओपन किया। चाइना ने ही वर्ल्ड का पहला कमर्शियल स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर को कंस्ट्रक्ट किया। चाइना के द्वारा अनवील किया गया 600 किलोमीटर पर आवर की जो मैगलेव ट्रेन है इसको चाइना, पाकिस्तान, थाईलैंड, मंगोलिया इनके बीच में एक मिलिट्री एक्सरसाइज हुई जिसका नाम है शेयर्ड डेस्टिनी। तो वेरी इंपॉर्टेंट, इसमें आप लोग चारों कंट्रीज़ के नाम ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है Japanese prime minister Fumio Kishida will attend the NATO summit on 28 June 2022 in which city. तो जो नाटो समिट है ये 28 जून को होने वाला है, जिसमें जापान के प्राइम मिनिस्टर फूमियो किशिदा भी अटेंड करेंगे। और ये कहाँ पे होगा? तो ये जो समिट है ये आपका होगा मैड्रिड शहर में। He will become Japan first leader. अब देखो यहाँ ये क्वेश्चन ऐसे क्यों पूछा कि जापान के प्राइम मिनिस्टर ही अटेंड करेंगे, क्योंकि जापान की तरफ से ये पहले लीडर हैं to join a top meeting of NATO. South Korea's new president जो है Yoon Suk Yeol will also be the first leader from his country to attend. Very important, दोनों का नाम ध्यान रखिएगा क्योंकि दोनों ही पहले लीडर हैं जो कि इस तरीके की मीटिंग को अटेंड कर रहे हैं। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी फ्रेंड नाटो की। Firstly full form very important, North Atlantic Treaty Organization. ये एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है जिसमें 30 मेंबर स्टेट्स हैं, 28 यूरोपियन है और 2 नॉर्थ अमेरिकन हैं। इसकी स्थापना 1949 में हुई थी और बहुत बार एग्जाम में पूछते हैं कि बताओ इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो ब्रुसेल्स बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, the UN General Assembly has adopted an India sponsored resolution on multilingualism that mention the dash language for the first time. तो जो ये रेजोल्यूशन अभी अडॉप्ट किया गया ना, इसमें पहली बार किस लैंग्वेज का मेंशन किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट, राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा हिंदी। तो पहली बार इसे हिंदी, अ, हिंदी को इसमें मेंशन किया गया है। ये जो रेजोल्यूशन था इसे 10 जून 2022 में जो ये प्रस्ताव पारित किया गया था, इसमें हिंदी को एक, अ, ऑफिशियल तौर पर, साथ ही में नॉन ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर इसको इंक्लूड करने की बात कही गई थी। तो पहली बार हिंदी लैंग्वेज को इस रेजोल्यूशन में मेंशन किया गया। थोड़ी सी बात कर लेते हैं फ्रेंड्स एडिशनल बातों की। तो देखिए, multilingualism is recognised by the General Assembly as a core value of organisation. इस टाइम पे जो यूनाइटेड नेशंस की ऑफिशियल लैंग्वेज है वो कितनी है? 6, जो कि है Arabic, Chinese, English, French, Russian and Spanish. English और जो फ्रेंच लैंग्वेज है ये एज अ वर्किंग लैंग्वेज है फॉर the UN secretariat के लिए। तो इम्पॉर्टेंट बातें हैं ये सारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, dash has sign an MOU with National Centre for Medium Range Weather Forecasting for cooperation in meteorology. तो अभी मौसम विज्ञान में सहयोग के लिए अभी N C M R W F के साथ में किसने एक एम यू साइन किया? ये एम यू साइन किया है इंडियन नेवी ने। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी।
अब देखो इस एमओयू का मेन पर्पस क्या है। तो अभी हमने बात करी कि ये एमओयू किसके लिए हुआ था, मीट्रोलॉजी के लिए इसको किया गया था। तो यहाँ पे दोनों के दोनों जो ऑर्गेनाइजेशन है वो वेदर, ओशियन मॉडलिंग का जो एरिया है, जो फील्ड है, वहाँ पे अपनी अपनी जो एक्सपर्टाइज है उसको शेयर करेंगे। N C M R W F यानी national centre for medium range weather forecasting, ये एक नेशनल एजेंसी है जो कि वेदर फोरकास्ट करती है। और अगर हम नेवल स्टाफ के चीफ की बात करते हैं तो कौन है? एडमिरल आर हरि कुमार। कुछ रिसेंट एमओयू के बारे में बात कर लेते हैं ताकि हमारा थोड़ा सा रिवीजन हो जाए। Telangana and Google have linked a MOU on digital economy for young and women entrepreneurs. तो ध्यान रखेंगे किस किस के बीच में है, तेलंगाना और गूगल। केरल ने एक एमओयू साइन किया है नीदरलैंड के साथ मिलकर, किस चीज़ के लिए? कॉस्मोस मेलाबारिकस प्रोजेक्ट के लिए। प्रसार भारती ने एक एमओयू साइन किया है पब्लिक ब्रॉडकास्टर ऑफ अर्जेंटीना के साथ मिलके। NITI Aayog and UNICEF India collaborated to develop India's first report on state of India's children. तो ये सभी एमओयू भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। Next question is who is going to launch the historic torch relay for forty fourth chess olympiad. तो जो फोर्टी फोर्थ नंबर का चेस ओलंपियाड होगा उसके लिए जो हिस्टोरिक टॉर्च रिले है इसको, इसको लॉन्च किसने किया है? राइट आंसर हो जाएगा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इसे लॉन्च किया है। For the very first time यानी पहली बार इंटरनेशनल चेस फेडरेशन ने जो ओलंपियाड टॉर्च है ना इसकी स्थापना की है, जो कि ओलंपिक ट्रेडिशन का एक पार्ट है, लेकिन कभी इसे चेस ओलंपियाड में नहीं किया गया था। तो एक तरीके से इसलिए बोला गया है ये हिस्टोरिक टॉर्च रिले है और इसको लॉन्च किसके द्वारा किया जाएगा, तो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इसे लॉन्च किया है। India will be first ever country to have the chess olympiad torch relay. Very very important question. Other news की बात करते हैं, ये प्राइम मिनिस्टर मोदी जी से रिलेटेड न्यूज़ है। तो देखिए मोदी जी के द्वारा लॉन्च किया गया global initiative lifestyle for the environment movement. Prime minister Modi ji ने, अ, लॉर्ड हनुमान जी के स्टैचू को अनवील किया कहाँ पे? गुजरात में। और ये कितना ऊंचा है? 108 फीट टॉल है ये। इसके अलावा प्रधानमंत्री संग्रहालय का इनॉग्रेशन किया गया न्यू दिल्ली में। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने seventh edition of Raisina dialogue को भी इनॉग्रेट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं।
Which airport has been awarded the best regional airport in India and South Asia title in the 2022 Skytrax World Airport Awards? तो इन अवार्ड्स में किस एयरपोर्ट को बेस्ट रीजनल का अवार्ड मिला है इंडिया में? ठीक है, इंडिया की बात हो रही है तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा the Kempegowda international airport, जो कि कहाँ पे है? बेंगलुरु में है। ये जो अवार्ड्स हैं ये ग्लोबली लेवल पर एक, एक तरीके से आपके लिए सर्वे किया गया था जिसमें कस्टमर से उनका फीडबैक लिया गया, उसी के बेस्ड पर ये अवार्ड दिए गए हैं। ये अवार्ड की सेरेमनी कहाँ पे हुई? पेरिस में। Bengaluru airport has won the best airport award at the Wings India award in March 2022। तो मार्च के टाइम पे जो विंग्स इंडिया अवार्ड हुए थे उसमें बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड किसे मिला था? बेंगलुरु एयरपोर्ट को। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which of the following has Jio BP entered into an agreement to support it its commitment towards the climate group's E V hundred initiative of hundred percent electric vehicle fleet by two thousand thirty. तो ये जो जियो बीपी है ना, इसने 2030 तक 100% इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो एक आप कह लीजिए कमिटमेंट लिया है, उसका समर्थन करने के लिए इन्होंने अभी एक एग्रीमेंट किया और ये एग्रीमेंट किसके साथ किया गया है? तो आंसर हो जाएगा जोमेटो के साथ जो है ये एग्रीमेंट किया गया। इस एग्रीमेंट के अनुसार जो जियो बीपी है ये प्रोवाइड करेगा इलेक्ट्रिक व्हीकल मोबिलिटी सर्विसेज किसको? जोमेटो को। और यहाँ पे जियो बीपी पल्स बैटरी जो है स्वैपिंग स्टेशंस ये भी यहाँ पर एक्सेस कर सकेंगे। जियो बीपी जो है is a fuels and mobility joint venture between Reliance Industries and BP. तो एक तरीके से जो आपका फ्यूल हो गया, आपकी जो मोबिलिटी है ना, उसके लिए एक जो जॉइंट वेंचर है इसको कहा गया है जियो बीपी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which state government has signed a pact with Israel on water cooperation? तो कौन से राज्य की सरकार ने जल सहयोग पर इजराइल के साथ मिलकर एक समझौता किया है? तो बात करते हैं यहाँ पे गवर्नमेंट कौन सी है, तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हरियाणा। हरियाणा सरकार ने इस एग्रीमेंट को साइन किया है। तो अब हरियाणा और इसराइल की जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पे वाटर रिसोर्सेज मैनेजमेंट और जो कैपेसिटी बिल्डिंग है इसके ऊपर वर्क करेंगी। द ये जो डिक्लेरेशन साइन किया गया है ये इनायत शलीन जो कि इसराइल के एम्बेसडर हैं इंडिया में and the water irrigation department है हरियाणा गवर्नमेंट का, उनके बीच मिलकर ये एमओयू साइन किया गया है।
थोड़ी सी बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे हरियाणा की। हरियाणा की अगर हम लोकेशन देखें तो आप ये देख सकते हैं छोटा सा स्टेट यहाँ पे आपको दिख रहा है हरियाणा। ये इसकी स्थापना फर्स्ट नवंबर 1966 को हुई। कैपिटल है इसकी चंडीगढ़, गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय और चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर। कुछ न्यूज़ की बात करें तो देखिए अभी चारा विजयी जो योजना है इसे हरियाणा की सरकार ने लॉन्च किया। मुख्यमंत्री बागवानी बीमा पोर्टल, ये एक क्रॉप इंश्योरेंस पोर्टल है, इसे भी हरियाणा की सरकार ने लॉन्च किया। और थर्टी फिफ्थ नंबर का जो सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला है ये कहाँ पे शुरू हुआ है? तो फ्रेंड्स ये शुरू हुआ है आपका हरियाणा में। तो आज हम काफ़ी सारी न्यूज़ को कवर करने वाले हैं, तो फ्रेंड्स कंप्लीट देखिएगा वीडियो को, वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़। नेक्स्ट है कौन सी स्टेट है जो कि पहला स्टेट बना है जिसने लॉन्च किया है बालिका पंचायत? तो बालिका पंचायत शुरू करने वाला जो पहला स्टेट बना है वो कौन सा है? गुजरात। ये एक ये पंचायत जो है ना ये गर्ल्स की पंचायत है, जिसका उद्देश्य क्या है कि जो गर्ल्स हैं ना उनके लिए सोशल और पॉलिटिकल डेवलपमेंट को बढ़ावा देना, साथ ही में उनकी पॉलिटिक्स में जो एक्टिव पार्टिसिपेशन है उसको भी इंश्योर करना। इसमें देखिए जो गर्ल्स का ग्रुप होगा वो 11 से 21 एज का ग्रुप इसको पूरी तरीके से मैनेज करेगा। इसको स्टार्ट किया गया है गुजरात में कुनरिया जगह है, मसाका, मोतागुआ एंड वदसर विलेजेस। तो कच्छ डिस्ट्रिक्ट में ये सभी गांव हैं जहां पे इनको बालिका पंचायत को शुरू किया गया। फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं गुजरात की। तो आप देख सकते हैं गुजरात, गुजरात की जो कोस्टल लाइन है वो सबसे बड़ी है, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा। कैपिटल है गांधीनगर, सीएम है भूपेंद्र भाई पटेल और गवर्नर है आचार्य देवव्रत। गुजरात का जो सेक्स रेशो है 2020 11 के अकॉर्डिंग वो कितना है 919 पर थाउजेंड। और गुजरात की स्थापना हुई फर्स्ट मई 1960 को। गुजरात में वर्ल्ड का टॉलेस्ट स्टैचू है जिसे कहते हैं स्टैचू ऑफ यूनिटी, और ये स्टैचू ऑफ यूनिटी है किसकी? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की, जो कि गुजरात के केवड़िया में लोकेटेड है। तो ये सभी क्वेश्चन आपके इम्पॉर्टेंट है। कुछ और न्यूज़ की बात करते हैं गुजरात से, तो देखिए ई नगर मोबाइल एप्लीकेशन और जो पोर्टल है इसे गुजरात के चीफ मिनिस्टर ने लॉन्च किया। इंडिया इंडिया का जो पहला मैरीटाइम आर्बिट्रेशन सेंटर है इसे गुजरात की कैपिटल गांधीनगर में सेटअप किया गया। एग्रीकल्चर डाइवर्सिफिकेशन स्कीम को लॉन्च किया और यहाँ पे जो ड्रैगन फ्रूट है ना इसका नाम बदल कर क्या रखा गया, कमलम, और ये भी किसके द्वारा किया गया है, गुजरात की सरकार के द्वारा।
अगला क्वेश्चन है which state has displaced West Bengal to emerge as the largest state in terms of the outstanding portfolio of micro finance loan. तो माइक्रो फाइनेंस लोन के मामले में कौन से राज्य ने वेस्ट बंगाल को सबसे बड़े राज्य के रूप में मतलब विस्थापित मतलब डिस्प्लेस कर दिया? तो वेस्ट बंगाल को पीछे छोड़कर अब इसमें कौन सा स्टेट आगे निकल गया है? Answer is Tamil Nadu. Tamil Nadu के बाद किसका नंबर है? बिहार का। उसके बाद अब जो है पोजीशन किसकी आ गई है? वेस्ट बंगाल की, यानी वेस्ट बंगाल इसमें तीसरे नंबर पर पहुँच गया है। Next question is on which day day did the world observe the first international day for countering hate speech? तो किस दिन पहला अभद्र भाषा का मुकाबला करने के लिए जो इंटरनेशनल डे है वो मनाया गया? तो पहली बार जो है वो इसे सेलिब्रेट किया गया है 18 जून को। इस दिन का मेन देखो पर्पस क्या है कि जो हेट स्पीच है ना उसका मुकाबला करना, जो गलत लैंग्वेज होती है, और इसके अलावा अलग-अलग, अ, डिफरेंट डिफरेंट लोगों, डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स के बीच में टॉलरेंस और डायलॉग को प्रमोट करने की जो ज़रूरत है, जो नीड है, उसको हाईलाइट करना। इसकी थीम रखी गई role of education to address the root causes of hate speech and advance inclusion, non discrimination and peace. तो ये इसकी थीम है, पहली बार इसे सेलिब्रेट किया गया, तो इसका आप लोग डेट को ज़रूर ध्यान रखिएगा। Next question is who has been appointed as a chairman of Cellular Operators Association of India? तो इसके अभी हाल ही में अध्यक्ष कौन बनी है? तो सिंपल आपको बस इनका नाम ध्यान रखना है, प्रमोद के मित्तल। प्रमोद के मित्तल करंटली ये, अ, रिलायंस जियो इन्फोकॉम में प्रेसिडेंट के रूप में काम कर रहे थे, बट इनको अब cellular operation association of India में एज अ चेयरमैन पद पे अपॉइंट किया गया है। Next is who has been appointed as a chief justice of Uttarakhand. Uttarakhand के अभी चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा विपिन सांघी। वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखिए रिसेंटली जो है ना अभी कुछ स्टेट्स के चीफ जस्टिस चेंज हुए हैं, तो इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। जो चीफ जस्टिस तेलंगाना के कौन थे? एस एस शर्मा, उनको अब ट्रांसफ़र कर दिया गया है दिल्ली हाई कोर्ट में इन दी सेम कैपेसिटी। इसके अलावा देखिए उत्तराखंड में तो कौन बने? विपिन सांघी, और वहीं राजस्थान हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस बने हैं उनका नाम है एस एस शिंदे। तो दोनों में से तो कोई सा भी पूछ सकते हैं, इसलिए दोनों का आप लोग ध्यान रखिएगा।
कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करती हैं तो देखिए ex IPS officer Lalpura reappointed National Commission for Minorities, ये इसके चीफ बने हैं। हर्षवर्धन श्रृंगला ये इंडिया के जी ट्वेंटी चीफ कोऑर्डिनेटर बने। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मोहन विनय क्वात्रा को नया फॉरेन सेक्रेटरी अपॉइंट किया है और विकास कुमार ये दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर पद पे अपॉइंट किए गए। नेक्स्ट है which of the following has launched an instant credit line service on WhatsApp. WhatsApp पर इंस्टेंट क्रेडिट लाइन सेवा शुरू किसने की है? तो ये शुरू करी है कैशे ने। तो Cashe is the right answer. ये जो कंपनी है ना, ये कस्टमर्स को लोन प्रोवाइड करेगी विद इन थर्टी सेकेंड्स में। जब आप उनका एआई जो ड्राइवन है, चैट कैपेबिलिटी है ना, जब आप उसको यूज़ करोगे तो आपको 30 सेकंड के भीतर ही ये लोन प्रोवाइड कर देगी। कैशे जो है एक mobile only credit led financial wellness platform है, जिसकी स्थापना 2016 में वी रमन कुमार के द्वारा की गई थी। Next question, which cricketer has become the oldest Indian cricketer to achieve a T twenty half century? T twenty half century हासिल करने वाले सबसे ओल्डेस्ट इंडियन जो क्रिकेटर बने हैं उनका नाम क्या है? दिनेश कार्तिक। तो इनका नाम ध्यान रखिएगा। देखिए दिनेश कार्तिक जी ओल्डेस्ट बने हैं और इन्होंने फॉर्मर जो ये रिकॉर्ड था वो एम एस धोनी के नाम था, तो उनका इन्होंने रिकॉर्ड ब्रेक किया है। He become the oldest Indian जो कि 50 रन पे पहुंचे इन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में with the half century at a age of 37 years and 16 days. और किसके अगेंस्ट किया इन्होंने? साउथ अफ्रीका की। एम एस धोनी का जो स्कोर था ना 50 रन का, वो 2018 में साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट आया था। उस टाइम पे उनकी एज थी 36 ईयर एंड 229 डेज। तो आप देख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स आज के इस इंपॉर्टेंट क्लास के हमारे सभी क्वेश्चन हो जाते हैं फिनिश। आप सभी का थैंक यू सो मच कि आप लोगों ने वीडियो कंप्लीट देखी है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए लॉजिक पाठशाला चैनल से जुड़े रहे। हम आपके लिए बेहतरीन बेहतरीन वीडियोस को लेके आते रहेंगे। इसके अलावा अगर आप कोई भी वीडियो चाहते हैं तो आप वीडियो के कॉमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, किसी भी टॉपिक पर अगर आपको वीडियो चाहिए, या फिर आप जो टेलीग्राम ग्रुप है उस पर भी मैसेज कर सकती हैं। मैं आपके लिए उस टॉपिक पर वीडियो ज़रूर लाऊंगी। Thank you so much for watching this video.